नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद हैं दिल्ली शिक्षक संघ के ऑफिस कार्यालय में। दिल्ली के लगभग 12 कॉलेज के शिक्षक और कर्मचारी जो पिछले छः महीने से वेतन का इंतज़ार कर रहे थे, हालाँकि एक दिन के हड़ताल के बाद उनको 12 तारीख को दिल्ली सरकार ने वेतन रिलीज़ कर दिया है। ये पूरा मसला क्या है और शिक्षा और शिक्षक से जुड़े और बाकी तमाम सवालों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राजीव रे। डॉक्टर राजीव रे, पहला सवाल तो यही, जो ये पूरा मसला है क्या, जो टीचरों का वेतन पिछले छः महीने से रुका हुआ था और ये अभी कोई पहली बार नहीं हो रहा है, हमेशा इस तरह के देखा गया है, महीना, दो महीना, छः महीना का वेतन रुकता है, फिर कर्मचारी प्रदर्शन करते हैं, कई बार हड़ताल करते हैं, तब जाके वेतन रिलीज़ किया जाता है। इन बारह बारह कॉलेज का पूरा मसला है क्या ये?
मसला तो ये है कि इस बार का जो सैलरी का इशू है, ये आप सही बोल रहे हो कि लगभग डेढ़ साल पुरानी है। और सरकार जो पेमेंट, जो दिल्ली सरकार जो पेमेंट कर रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का इस बारह कॉलेजेस को, वो इनसफिशिएंट तो है, कम दे रहे हैं, ठीक टाइम पे नहीं दे रहे हैं। और जब भी हम लोग कुछ एक्शन प्रोग्राम करते हैं, वो धरना हो या Strike के सिचुएशन में, Strike तो हम लोग अभी जाके अभी किए हैं, मतलब इस कोविड के दौरान भी हम लोग छोटे मोटे प्रोग्राम किए हैं, चिट्ठी लिखे हैं, धरना प्रदर्शन किए हैं। उस दौरान जैसे ही हम करते हैं, एक दो महीने का पेमेंट हो जाते हैं। उसके बाद कुछ कुछ teachers कोर्ट पे भी पहुँचे, तब भी एक दो महीने के पेमेंट आ गया। ये करते करते एक स्थिति पहुँचा अभी दस दिन पहले कि कुछ कॉलेजेस के पास छः महीने के ऊपर पेमेंट नहीं हुआ, किसी किसी कॉलेज में चार महीने, किसी किसी कॉलेज में एक महीने। इस स्थिति में हमें मजबूर होकर Strike कॉल देना पड़ा और Strike आज भी चल रहा है। और परसों से जैसे ही हम लोग Strike कॉल किए, उसके बाद से थोड़ा हलचल मचा और परसों के डेटेड एक कल चिट्ठी पहुंचा, सैंक्शन लेटर, पैसा अभी तक नहीं, सैंक्शन लेटर पहुंच गया है। उसके अनुसार लगभग लगभग नब्बे करोड़ के आसपास पेमेंट दिया है सैलरी अकाउंट में। उससे कुछ कॉलेजेस को तो ज़रूर जो एरियर सैलरी है कुछ मिल जाएंगे, बट जो अमाउंट हमें चाहिए था वो अमाउंट क्लियर कट कंप्लीटली पहुंचा नहीं है। ऐसे भी कॉलेज हैं जहां एडहॉक teachers को लास्ट ईयर का समर सैलरी, उनके सेवन सीपीसी के एरियर्स वो तक नहीं मिला हुआ है। तो आज फिर हम लोग इमरजेंट डूटा एग्जीक्यूटिव मीटिंग बुलवाए हैं आज सैटरडे को, सो that Strike और जो हम लोग एक्शन प्रोग्राम डिसाइड किए थे उसके ऊपर ये जो रिसेंट डेवलपमेंट, कल का जो सैंक्शन लेटर है उसके बेसिस पे हम लोग कॉन्शियस डिसीजन ले पाए। और मुद्दा तो यही है कि देखिए, जो इंटरनल रिसीट जो कॉलेजेस कलेक्ट करते हैं बच्चों से, उसके साथ वो लोग प्लस माइनस करना चाह रहे हैं। वो लोग ये बोल रहे हैं कि जो स्टूडेंट फंड्स हैं उससे और जो हॉस्टल फंड है उससे जितना आप बच्चे से कलेक्ट कर रहे हो प्लस माइनस कीजिए और जितने अमाउंट होता है वो हम देंगे। बट ये ट्रेडिशन हमारे यहाँ रहा है दिल्ली विश्वविद्यालय में कि स्टूडेंट फंड्स में हम लोग कुछ उससे कोई पेमेंट हम लोग नहीं करते हैं। कभी कभार लोन होते हैं, लोन लेके दिया जाता है, सैलरी दो पाँच दिन बाद हो जाते हैं तो वो लोन फिर हम लोग वापस कर देते हैं। इस बार कुछ कॉलेजेस में लोन तो लिया गया था बट सैलरी के ग्रांट आया ही नहीं तो हमें वो लोन वापस भी नहीं हुआ। अभी बोल रहे हैं वो लोन नहीं है, वो उससे जो आप सैलरी दे दिए हो दे दिए हो, अब उससे भी यूज़ कर लीजिए और सैलरी के अकाउंट में कुछ पैसा हम लोग भेज रहे हैं। ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। बेसिकली ये कमर्शलाइजेशन एंड प्राइवेटाइजेशन का पहला कदम है और एकदम क्लियर कट एक न्यू असिस्टेंस प्लान ये लोग लाए हैं, जिसके मुताबिक कि जितना इंटरनल रिसोर्सेज है उसको इम्प्रूव करने का हमें कोशिश करना चाहिए। इसका मतलब है बच्चों से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लिया जाएगा। ये एक ख़तरनाक स्टेप है और हम लोग तो ये मानते हैं कि ये हर सरकार कोशिश कर रहा है और शायद ये न्यू education पॉलिसी का एक बड़ा कदम भी है। और manish sisodia जी तो बोल रहे हैं कि new education policy लागू वो कर रहे हैं, तो इसीलिए कुछ कुछ पॉलिसीज़ वो कर रहे हैं। बट DUTA के तरफ से हम लोग हर स्टेप्स लेंगे कि इस ये जो असिस्टेंस के जो प्लान वो किए हैं उसको हम लोग रोक पाए।
ये जो स्टूडेंट फंड की बात कर रहे हैं आप, वो फंड जो स्टूडेंट अपने वेलफेयर के लिए कॉलेज में इकट्ठा करता है। सरकार ने नवंबर महीने मेरे ख्याल से इसको लेने का बोला था, जिससे आप सैलरी दे दीजिए, जिसके बाद कोर्ट गया था और कोर्ट ने भी इस पर रोक लगा दिया था।
हम्म।
कोर्ट ने कहा था नहीं, इसको इससे आप नहीं दे सकते।
हम्म।
लेकिन हाँ, दिल्ली सरकार और प्रशासन के बीच झगड़ा चल रहा है कॉलेज प्रशासनों के बीच में।
हम्म। हम्म।
बताते हैं टसल, उस टसल का नतीजा ये होता है जो टीचरों की सैलरी रुक रही है बार बार।
हम्म।
सरकार, कोर्ट ने भी ये बात कही थी अपने सुनवाई के दौरान, जो इन दोनों के टसल के बीच में शिक्षक कर्मचारियों को ऐसे छोड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि दिल्ली जैसे शहर में रहना और तीन तीन चार चार महीने वेतन ना मिलना, क्योंकि अधिकतर जैसे जानते हैं माइग्रेंट बाहर से लोग आए हुए हैं, उनके लिए सर्वाइव करना कितना मुश्किल है। और ये इंटरनल जो इन प्रशासन और सरकार के बीच में झगड़ा है, उसमें कर्मचारी और शिक्षक जिससे लगातार बार बार आ रहा है, उसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं तो ये मानता हूँ ये दिल्ली सरकार का ये प्लान है, जो ये 12 दिल्ली यूनिवर्सिटी का कंस्टिट्यूएंट कॉलेजेस हैं जिसको दिल्ली सरकार फुली फंडेड करते हैं, इनके प्लान है कि ये दिल्ली यूनिवर्सिटी से ये कॉलेज ले जाने का। इसीलिए एक स्थिति क्रिएट कर रहे हैं कि लोग तंग आके प्रोटेस्ट ना करें जब ये दिल्ली यूनिवर्सिटी से ले जाए। यही प्लान है दिल्ली सरकार के। और ये प्लान क्लियर है, हमारे लिए तो क्लियर है। आज के दिन में भी higher education के मिनिस्ट्री दिल्ली सरकार वाले, उन्होंने तो क्लियर कट कभी बोला नहीं है, बट जिस ढंग से ये चल रहा है ये क्लियर है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से ले जाने का मनसा है और इसके ऊपर भी आज हम लोग चर्चा करेंगे आ, हमारे इमरजेंट डूटा एग्जीक्यूटिव मीटिंग में।
यानी कि आप ये बता रहे हैं दिल्ली सरकार का एक ये प्रक्रिया के तौर पर देखा जा सकता है, जो दिल्ली के जो बारह कॉलेज को फंड करता है उसको अपनी अथॉरिटी में लेने की कोशिश कर रहा है। इसी तरह का एक अभी हुआ भी आर्ट्स कॉलेज की जिस तरह से आया है, जिसको अंबेडकर कॉलेज का मर्ज College of arts को ले जा रहे हैं, और बैंकी के वो भी डीयू से अलग करने को, हालांकि वो आंध्रा आंध्रा यूनिवर्सिटी मांग रही है, लेकिन ये सारी चीज़ें डेवलपमेंट हो रही है विश्वविद्यालय के अंदर, जो डीयू के कॉलेजेस थे उनको जिस तरह से अलग किया जा रहा है, इसको डूटा कैसे देख रहा है?
College of art, college of art. देखिए, डूटा तो लगातार वो हमारे श्री वेंकटेश्वरा कॉलेज जो तिरुमल्ला ट्रस्ट, तिरुपति के ट्रस्ट, देवस्थान ट्रस्ट चलाते हैं, वहाँ तो चीफ मिनिस्टर साहब वहाँ से आंध्र प्रदेश से ये रिक्वेस्ट किए हैं वो सेंट्रल मिनिस्ट्री को, education मिनिस्ट्री को कि आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक्ट बदल दीजिए और ये हमें वेंकटेश्वरा कॉलेज को जो दिल्ली में लोकेटेड हैं वो ले जाए आंध्र प्रदेश यूनिवर्सिटी में। तो उसके लिए उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी एक्ट बदलना है और ये कोशिश ये कोशिश दिल्ली सरकार के पास भी है। और आप बता दूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक्ट बदलने का कोशिश एनईपी के तहत और और भी कुछ कुछ कारण के तहत, ऑटोनोमस कॉलेज के कारण जावड़ेकर जी भी कोशिश किए थे और निशांक जी अभी उसको कोशिश कर रहे हैं। तो एनईपी के तहत तो ये लिखा हुआ है एनईपी में, जो पुराने जो एक्ट है, जो कॉन्ट्रडिक्टरी टू द एनईपी है, उसको बदलने का होगा। तो मैं तो ये मानता हूँ वेदर आंध्र प्रदेश सरकार हो या दिल्ली के सरकार हो या सेंट्रल मिनिस्ट्री हो, सब में यही कोशिश चल रहा है।
जैसे अब इस इसी आंदोलन को देखें, जिस तरह से कर्मचारी यूनियंस और टीचर यूनियंस एक साथ आए और आज आप लोगों की मेरे ख्याल से दूसरी फतेह मीटिंग है, लेकिन ये टीचर और आप लोगों ने कल इस फैसले के बाद बोला भी टीचर यूनिटी और स्टूडेंट यूनिटी की जीत थी, लेकिन ये आप बता रहे हैं ये पैसा जो है ये भी पूरा पर्याप्त नहीं है जिससे सबका हल हो जाए और ना परमानेंट सिचुएशन है, तो इसको डूटा एज ए विक्ट्री कैसे देख रहा है?
हम्म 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 हम्म। देखिए, जब आपको छः महीने का पैसा नहीं मिला या चार महीने का, और दिल्ली शहर में आप खुद ही बोल रहे थे कि दिल्ली शहर में चलने के लिए पैसा चाहिए, वो दिल्ली आज के दिन में हम लोग दिल्ली या दिल्ली के आसपास ही रहते हैं और कोविड के दौरान में भी टीचर कर्मचारी लगातार काम करते रहे हैं, लगातार, हाँ, कोई वेकेशन कुछ नहीं रहा।
उस वाले स्थिति में भी हम लोग काम किए हैं। ये कोई भीख तो मांग नहीं रहे हैं। तो एक क्वार्टर का पेमेंट दिए हैं, पेमेंट तो वो कर सकते थे अनादर दो महीने पहले, लास्ट क्वार्टर का पेमेंट आना चाहिए था जनवरी महीने में, वो मार्च महीने के 12 तारीख को और 13 तारीख को रिलीज़ कर रहे हैं। तो इसके किस कारण, जब हम लोग Strike चले गए उसके बाद ही वो दिए हैं। तो जीत तो है, बट ये परमानेंट सोल्यूशन हम नहीं मानते हैं, क्योंकि इनका रवैया ही रहा है एक साल के ऊपर से यही रवैया रहा है। जब कुछ करते हैं तब कुछ निकाल देते हैं, तो फिर टीचर और कर्मचारी हम लोग सोचते हैं कि चलो कुछ सैलरी तो मिल गया तो और कुछ नहीं करेंगे। तो इसका फ़ायदा तो हर सरकार टीचर और कर्मचारी के ऊपर करके ये कर रहे हैं।
आप भी ये बात कह रहे हैं जो एक ये जीत हुआ है लेकिन परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, लेकिन ये सवाल ये परमानेंट सोल्यूशन क्या हो सकता है इसका?
हम्म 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 देखिए, परमानेंट सोल्यूशन तो पॉलिसी मेकर्स के पास है। हम मानते हैं कि higher education, specially higher education, public funded होना बहुत ज़रूरी है, बट केंद्रीय सरकार हो या दिल्ली सरकार हो, ग्रांट्स घटाने का कोशिश में लगे हुए हैं। और घंट ग्रांट घटा के आप अपना खुद रिसोर्स जनरेट कीजिए या लोन लीजिए और वो रिपेमेंट कीजिए। और अगर ग्रांट घटते हैं तो हम किससे लेंगे? बच्चों स्टूडेंट से, या लोन लेंगे हिफा वगैरह से, इसी से चलेंगे और उसके लोन वापस किससे करेंगे? स्टूडेंट से ही ज़्यादातर लेके। और वो और भी उपाय बता रहे हैं, अलमनाई से जनरेट कीजिए, हाँ, कि आप कंसल्टेंसी कीजिए। और एनईपी के एक पॉलिसी तो है कि एनईपी लागू होने के बाद पोजीशंस टेन्योर पोस्ट के लिए जा रहे हैं, और रिसोर्स जनरेशन करने के लिए आपको फुल ऑटोनॉमी दिया जाएगा, बीओजीज फॉर्मुलेट होंगे, और वो बीओजीज फॉर्मुलेट करने के लिए ही ये लोग सारे सेपरेट ऑटोनोमस बीओजी फॉर्मुलेट करने के लिए ये दिल्ली यूनिवर्सिटी एक्ट बदलने के लिए प्रयास में लगे हुए हैं। वो केंद्रीय सरकार हो, वो kejriwal जी के दिल्ली के सरकार हो, या आंध्र प्रदेश का भी जो रिक्वेस्ट आया है education मिनिस्ट्री के पास, वो भी यही चाह रहे हैं।
अब इसमें अंतिम में यही बार बार आप एनईपी का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन जब हमें याद है जब नई new education policy आई थी, सिसोदिया साहब ने उसकी आलोचना करी थी, बोला था ये education के लिए ठीक नहीं है, इसको हमको और अलग तरीके से करना चाहिए।
हम्म हम्म
लेकिन आप, आपकी बातचीत से लग रहा है जब बारह कॉलेज का पूरा मामला है, जैसा फंड का मामला है, तो दिल्ली सरकार भी एनईपी को लागू करते हुए दिख रही है, तो एनईपी कितनी खतरनाक है higher education के लिए?
हम्म एक देखिए, एनईपी सिसोदिया जी ने क्रिटिसाइज जरूर किया था, और हमारे तो ये विश था कि he would be standing like a rock, क्योंकि education और बच्चों के education में दिल्ली सरकार का जो क्लेम है, और वो क्लेम कुछ ढंग से सही भी है। तो हमारा ये विचार था कि वो higher education के ऊपर नेक्स्ट फेज में वो काम करेंगे। बट एक एक उदाहरण के स्वरूप दे रहा हूँ, क्योंकि दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, जब वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के पास था, उसके पेमेंट पचास हज़ार के नीचे था सेमेस्टर में। आज वहाँ पेमेंट लगभग दो लाख के ऊपर है पर सेमेस्टर।
Fees student
fees fees. तो ये आप सोचिए कि जैसे ही स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के पास पहुँच रहे हैं उनके फीस स्ट्रक्चर भी बढ़ रहे हैं। तो ये क्लियर है कि सरकार और ज़्यादातर सरकार बच्चों के education के ऊपर बोलने के लिए तो 25 परसेंट छब्बीस परसेंट दे रहे हैं दिल्ली सरकार, बट हम तो चाहते हैं कि वो ठीक ढंग से हो और जो फीस स्ट्रक्चर है उसी स्ट्रक्चर में वो मेंटेन करते हुए करे। जो ग्रांट असिस्टेंट स्ट्रक्चर बदलने का कोशिश kejriwal सरकार कर रहे हैं कुछ दिनों से, वो बहुत खतरनाक है higher education स्पेशली दिल्ली के लिए।
आपने सारे मुद्दों पर हमसे बात की, इसके लिए आपका धन्यवाद।
हम्म हम्म।
ये थे राजीव रे, दिल्ली शिक्षक संघ के अध्यक्ष। ये सारी स्थितियाँ बता रहे हैं दिल्ली सरकार जो अपने लास्ट बजट में दावा करती है, जो उसने एक चौथाई बजट शिक्षा के ऊपर खर्च किया है, उसे एक देशभक्ति का बजट बनाने का दा, दावा कर रही है। लेकिन ये जो हालात हैं, जिस तरह से दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षक कर्मचारियों को वेतन के लिए मोहताज होना पड़ रहा है छः छः महीने, और बाकी सरकार भी कोशिश कर रही है जो उसको अपनी तरफ से फंड ना देना पड़े और विश्वविद्यालय से ही फंड जनरेट हो, ये सारे उनके दावे जो मीडिया में और विधानसभा के अंदर कर रही है उसके पोल खोलती है। अभी के लिए इस इंटरव्यू में बस इतना ही। आगे के लिए देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।